hello good afternoon good afternoon everyone how are you all good afternoon good afternoon how are you all very good very good okay तो last class में हम लोग ने कहां तक कर लिया था ठीक है fundamental right हम लोग का जो part third है वो complete हो चुगा था ठीक है अब इसके बाद आज हमारे कुछ दो important topic है और उसके बाद फॉरण हम लोग question and answer पर जाएंगे जो हम लोग करेंगे ठीक है तो without wasting time switch on to topic आज को topic हमारा DPSP most important and most relevant DPSP directive principle of state policy इससे पहले नाम सुनाएं किसीने एलिमन ठीक है बहुत basic सा शायद आप लोग को पता भी हो but for your information directive principle of state policy is a guidelines एक guidelines है जो की government को दी जाती है क्यों जी आती है ताकि जब government society के लिए इंडिया के लिए जब किसी भी तरह को कोई भी law बनाएं तो उन law को बनाते वक्त इन guidelines को वो अपने नज़रों के सामने रखें और इसी के according law को बनाएं ठीक है ऐसा नहीं होना ची कि government की जो अपने मन में आ रहा है वही law बनाती जा रही है इन सब बातों को ध्यान में रखते हुए आपको law बनाना है ठीक है तो इसकी पूरी exhaustive list है वह भी मैं आप लोगों को प्रवाइड करा दूँगा फिलाद उससे चुलेवे कुछ facts है उसके बारे में लोग देख लेते हैं जैसा कि fundamental right part 4 में था इसी तरीके से जो आपका DPSP है वो part 4 में है नेस्ट आर्टिकल इसमें 36 से लेके 51 में इसके बारे में बात की गई है 36 से लेके 51 तर इसमें कई आर्टिकल है जिसके बारे में बात की गई है यह नॉर्मा साइक पिक्चर है उसके बाद आपके कुछ basic से fact है DPSP के बारे में सबसे पहला fact कि these are the instruction for the government for making any law or regulation for the country वही जो मै आने से पहले government के लिए mandatory है कि इन guidelines को अपनी रज़रों के सामने रखे और इसी के according वो law बनाए ठीक है basic definition इसकी ही जोगाती है next point है जैसा fundamental right में हम लोगों ने पढ़ा था कि वो justiciable है it means कि अगर आपके किसी fundamental right का हरन हो रहा है तो आप उसके लिए court में जा सकते हैं but यहां पर यह non-justiciable है point to be noted यही एक major difference है जो fundamental right को DPSP से अलग करता है ध्यान रखेगा fundamental right is justiciable but DPSP is not justiciable it means अगर किसी वजह से कोई DPSP सरकार follow नहीं करती है तो उसके against में आप court नहीं जा सकते but अगर fundamental right की respect में सरकार किसी भी तरीके घानन करती है तो उसकी respect में आप court जा सकते हैं next fact it is classified into three parts by the scholars not by the constitution देखिए हुआ क्या है कि जो आपके जो DPSP है वो 36 से लेके 51 तक है अभी आर्टिकल पूरे आजाएंगे मैं आपको दिखा भी दूँगा लेकिन अगर उसको इना वन गो आप पढ़ना चाहेंगे तो आपको पढ़ने में भी दिक्कत होगी और कहीं न कहीं आपको समझने में भी प्रॉब्लम आईगी तो यह प्रॉब्लम आई रही थी तो इस प्रॉब्लम को solve करने के लिए scholars क्या कि उस पूरे DPSP जो 36 से 51 की बीश में पाए जाता उसको तीन स्वभ में डिवाइट कर दिया कि इसमें कुछ इसको तीन हिस्थ में डिवएक कर दीगा, वो तीन हिसे क्या है, No.1, कुछ प्रिंस्पल उसके ऐसे हैं, कि जिनको हम लोग गांधियन प्रिंस्पल बोलते हैं, गांधियन प्रिंस्पल का मतलब क्या, कि कहीं न कहीं, गांदी जी की आइडियोलोजी से वो सब inspired थे इस वज़े से कुछ प्रिंस्पल को हम लोग गांदियन प्रिंस्पल बोलते है number two कुछ प्रिंस्पल उसमें socialistic principle कराते है मतलब कि जो हमने आप लोग को बताया थे socialism ideology को belong करते है समाज के respect पर बात करते है कुछ प्रोविजन उससे रिलेटेड़ और तीसरा जो है last कुछ है जो liberal और intellectual है इसका मतलब क्या कि time के according समय के हिसाब से चीज़े change हो रही है उसी के अधार पर कुछ ही point होते हैं जिसको हम लोग liberal और intellectual बोलते है इसको समझने के लिए एक छोटा समय fact बताऊंगा जैसे आप लोग को पता होगा कि इंडिया में जो अलग-अलग धर्म है उनके यहां जो शादी और डाइवार्स इन सबका जो प्रोसेस होता वो अलग-अलग होता है जैसे मुसलिम है उसमें प्रोसेस पुरा शरिया कानून प्रोसेस होना जाये कि चीज़ें और ब्रोसेस एक तरीके से हो तो इस तरह की जो थिंकिंग होती है मला कि चीज़े चेंज करना वो जो पॉइंट है वो जो डी-पी-अस्पी है वो हमारी कहीं है कि लिबरल और इंटिलेक्शल माती है इसका सबसे अच्छा एक्जाम्पल होता है Article 44 Article 44 कहीं न कहीं यूनिफॉर्म सिविल कोड के बारे में यूनिफॉर्म सिविल कोड क्या है? एक ही तरहां का सिविल कोड होगा मतलब कि जितने भी शादी या ये सब चीज़े होती है वो एक ही प्रोसीजर से फॉलोग करने चाहिए तो एड़ा क्रस जो बोलूँ कि जो आपके DPSP 36 से 51 है उनको इना वन को पढ़ने में आपको दिकत हो सकती है उसको थोड़ा इजी वे में करने के लिए उसको तीन हिस्वों में हम लोगों ने डिवाइट किया हैं मतलब स्कॉल झें कुछ प्रिंस्प्र ने जो गांदी जे इस के आई do कुछ प्रिंस्प्र प्रेंजिक प्रॉथ होते हैं और कुछ प्रिंस्पल लिब्रोड烡 इंटेलैक्ट्सवल ने इसमे रादा ही इसमें द्रीक उरी के इनस्टी लाओडली सब्सक्राइब करने लुए अटो आटा आटाइब करेंगे हैं तो यह जो प्रिंसिपल है facts which is related to DPSP it is more than sufficient जाद आज के internal desk में नी जाना पहला fact कि ये exactly होते क्या है दूसरा fact ये non-justiciable है तीसरा fact आपको बता चुका हम part 4 article 3651 में आते हैं और इनको classify करने के लिए हमने 3 step का साहरा लिया था और हमने ये कहां से opt किया है I am land से opt किया है ये एक पूरी list है आपकी DPSP की respect में इसको याद करने की जरूरत नहीं है कुछ इसमें important चीज़ें आप जब पढ़ेंगे तो आपको पता चल दागा कि कौन से चीज किस team segment से बलॉंग करती है जैसे आप ये देखिए ये देखिए ओर्गनाइजेशन ओफ विलेज़ पंचायत आप लोगों को शाइद दिखर आओ ये 14 वाला ठीक है ओर्गनाइजेशन ओफ विलेज़ पंचायत इस तरह की जो आइडियोजी थी वो गांधी जी की आइडियोजी थी मतलब वो गांध यहाद को बहुत जादा प्रमोट करने की कुशिश करते थे तो अगर आप से कोई पूछे कि आर्टिकल 40 जिसमें और्गनाइजेशन ओफ विलेज़ पंचायत की बात की गई है वो किस से रिलेटेड है वो गांधी है प्रिंस्पल से रिलेटेड है इसी तरीके से आर्टिकल 44 जो मैंने भी आपको बताया उनिफॉर्म सिविल कोड इसका मतलब क्या है कि इंडिया में जितनी भी शादी विया डावॉस जो भी प्रॉसस होगे सिविल से रिलेटेड सब एक ही तरीके से होने चाहिए तो वह 44 है तो कहीं यह लिब्रल है इंटेलेक्श्वल हो जाए यह आपको लिए ज्यादा इंपॉर्टर्ट ही है बस आपको इतना ही फैक्ट इस पर जानने की जुरूरत है ओके कोई डाउट किसी कोश्में डीपीएश्पी में इनिवान है हां बदाय है यह सब कुछ चेंज किया जा सकता है हाँ एक चीज अभी शएद आपके हायर क्लास में आएगी मैं बस आपको इक ग्लिम्स दे रहा हूँ एक कॉंसेट होता है बेसिक स्ट्रक्टर का कॉंसेट्ट क्या है 1973 में चोटा सा कॉंसेट आया यह आपने सवाल पोचा यह कोशन उस समय पूछा गया था तो उस स को हल करने के लिए सुप्रीम कोट ने एक कॉंसेट दिया था जिसका नाम था बेसिक इस्ट्रक्चर उसका मतलब क्या है कि पार्लेमेंट के पास इतनी पावर है कि जो मन में आए वो रिकैसम को चेंज कर सकती है उस सरीके से चेंज कर सकती है लेकिन स्पिंट की कुछ अईसी है कि जिनको और और नहीं चीज हो एक पूरी लिस्ट है। और उसी लिस्ट को हम लोग बेस कि फिलाला भी आप लोग लिए इत्मा जाना बहुत इंपोर्टेंट आप मोदन सफिशन है ओके लूग को नेक्स टॉपिक हेवाग को नेक्स नेक्स टॉपिक इस फंडमेंटल ड्यूटीज अ fundamental duties बहुत basic से fact हैं बहुत easy way में समझ लेंगे जैसा मैंने आप लोगों को बताया था कि कोई भी society तभी अच्छे तरीके सरण कर सकती है जब किसी को rights तो दिये जाए बट उसके साथ साथ कुछ responsibilities को भी add कर दिया जाए अगर हम सिर्फ right दे देंगे तो आदमी एकदम अजीर सो जाते हैं कि हमें तो सर्फ फैदे मिली रहे हैं भाई आपकी कुछ जिम्मेदारी भी है जब constitution बन रहा था तब ये चीज include नहीं की गई थी point to be noted बहुत important fact है कि जब आपका constitution बन रहा था तो हम जब constitution बना थे तो हमने fundamental right तो दिया था बट fundamental duties नहीं दी थी अब क्या हूँ अभी सब आएगा इसके बाद वही fact आने वाला है कि किस constitution amendment के जरीए से ये आई थी अभी सब आएगा इसके बाद वही सब flight है mean to से ये है कि जब आपका constitution बनाया गया देन सिर्फ और सिर्फ आपको fundamental right दिये गए थे fundamental duties के बारे में कोई बात नहीं की गई थी ठीक है थोड़ा सा आगे बढ़ते 1974, 75, 76 जब आया जब emergency लगी इंडिया में emergency लगी थी मैडम इंदरा गांधी के टाइम पे तो क्या हुआ कि लोगों ने बहुत ज़्यादा दिक्कते की बहुत ज़्यादा बवाल अवाल भी हुआ था उसमें उस समय मैडम ने एक परसन थे जिनका नाम था स्वर्ण सिंग स्वर्ण सिंग साथ इनको बुलाया और कहा कि आप एक कमेटी बनाईए कुछ मेंबर्स के कमेटी बनाईए और देखिए कि किस वजह से लोगों ने इमर्जेंसी में इतना ज़्यादा प्रॉब्लम किरियेट की है क्या उनकी कुछ रिस्पॉंसिबिलिटी भी फिक्स होनी चाहिए तो फिर सुर्ण सिंग गय है उन्हें पूरी कमेटी बनाई और खुट फुट जाश परताल की और जाश परताल करने के बाग उनहीं ने रिकमेंडेशन दी किस ने दी सुर्ण सिंग कमेटी ने रिकमेंडेशन दी कि इंडिया में फंडामेंटर राइट है सिर्फोसिफ यहां पर उनकी कुछ रिस्पॉंसिबिलिटी भी हमको फिक्स करनी पढ़ेगी देन इनहीं की रिस्पॉंसिब इनहीं की रिकमेंडेशन के स्वाइन सिंग कमेटी की रिकमेंडेशन के बाद इंडियन कॉंस्टिटूशन में विद 42nd Constitutional Amendment 1976 इंडियन Constitution में DPO fundamental duties को add किया गया इस एट कलियर यह बाफ देशिक साथ फंडमेंटल डूटी इनिशली नहीं थी 1974 75 76 जब मैडम इंडरा गांदी का दौर चाला था तब इमर्जेंसी लगाए गई थी अभी इमर्जेंसी क्या है इसके बारे में कभी बात में बात करेंगे अभी आपके टॉपिक नहीं है तो इमर्जेंसी की टाइम पे लोगों ने बहुत ज़ादा दिक्कते क्रियेट ही हुआ ही था प्राब्लम हुई थी इमर्जेंसी गलत तरीके से लगाए गई थी तो उस समय क्या हुआ फिर मैडम ने सोचा कि ये तो बहुत प्राब्लम क्रियेट करें तो उन्हीं ने एक परसन जिनका नाम था सुन से उनको बुलाया और कहा कि आप एक कमेटी बनाई है और कमेटी बनाने के बाद आप मुझे बताई है कि इस प्राब्लम का सुलूशन क्या है तो उन्हीं ने बोला कि इंडिया में सिर्फ और सिर्फ फंडमेंटल राइट दिये गया है डियूटी यहाँ पर नहीं डिफाइन की गई है अब जिम्मेदारी या अब नीड यह है कि लोगों की कुछ रिस्पॉंसिबिलिटी भी इंशूर की जाए देन क्या हुआ मैडम इंडागार ने 42nd constitutional amendment जो की 1976 में पब्लिश किया गया था उसके जरिये से इंडियन constitution में fundamental duties add की गई है clear बहुत बेसिक सा है ठीक है fundamental duties add की गई थी इस पार्ट में square किया गया पार्ट 4A आपको पताए यह पार्ट 3 किसी से related है fundamental right से related है ठीक है पार्ट 4 किस से related है directive principal of state policy अब चुकि यह amend करके लाए गया मैंने उसी बताया था जब कभी भी इस तरीके का है पार्ट 4A में है ठीक है अब इसके लिए आर्टिकल क्या है इसके लिए आर्टिकल जैसे हम लोग ने बताया था fundamental right के आर्टिकल कहां से कहां तक है 12 to 35 fundamental DPSP के आर्टिकल कितने 36 से 51 ठीक है और fundamental duties में सिर्फ एक आर्टिकल है आर्टिकल 51A एस ठीक है fundamental duties में सिर्फ एक आर्टिकल 51A और इसमें अलग अलग तरीके की पूरी एक fundamental duties की पूरी लिस्ट है जिसमें नेरली 11 कितनी 11 तरहां की fundamental duties आपको बताए गई है क्या है वो fundamental duties वो आप इस स्लाइड में देख सकते हैं यह आपकी fundamental duties है कि इसी तरह के से ग्यारा गाइड लाइन से जो fundamental duties है आज की वो डिफाइन की गई है ठीक है बहुत बेसिक सा fact है समराइज करते हैं अभी चीजों को देख लेंगे बैक चलते हैं अब fundamental duties से related कुछ facts हैं जो कि मैंने आपको वर्बल में बता दिया हैं सिर्फ एक बार आप पड़ भी सकते हैं कि इनिशली constitution में fundamental rights से fundamental duties नहीं थी यह भी मैं बता चुका हूँ दिन लेटर 1976 में विद्ध रहल पुर्टी सिकंड constitutional amendment इट वाज इंकॉर्परेटेटेड ओन रेकमेंडेशन आप सोर्ण सिंगल कमेटी सब बता चुका हूँ नेक्स्ट वी इंस्पाइड अच्छा हम लोग इसके लिए इंस्पाइड कहां से थे जो अर्स्ट वाइल यूएससर था यह जानते हैं आप लोग वाट इस यूएससर तो हम लोग वहीं से इंस्पाइड तो मैं बस बोलना जाता हूँ fundamental duties initially constitution में नहीं थी 1976 में 42nd constitutional amendment की जरिये से fundamental duties को add किया गया है यह पार्ट 4a में पाय जाती है और article 51a में सिर्फ एक article इससे related है और इसी एक article में नेरली 11 तरीके की fundamental duties आपकी define की गई है fundamental duties क्या है यह आपको मैंने बताया आप लोग को यह PDF देजी जाएगी तो इसमें से आप लोग चीज़े clear कर लेंगे यह 11 तरीके की याद करने की जरूरत तो है because being an Indian citizen responsibility तो आपकी है कि आपको यह सब चीज़ें पतावनी चाहिए और इसको follow भी करना चाहिए पढ़िएगा टॉपिक अब बात आती है next focus हो जाता है अब हम लोग का ना नेक्स अब जो भी हम लोगों ने पढ़ा है अब उसके पर question answer का session हो गया है अब आप लोग की बारी है अब आप लोग बोलना है स्टार्ट करिए ठीक है एक एक करके question देखेंगे नेरली 40 questions है जो हमको करने है ठीक है question number one question पढ़िए and then इसका answer देनी questions करिए legally sanctioned document सब लोग बहुत easy constitution बहुत easy answer है ठीक है next the constitution assembly was set up under अब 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 आप्शन बी क्रिप्स मिशन क्यों नहीं है क्यों फेल हुआ था याद है Muslim league हाँ ठीक है very good very good next who was the chairman of the drafting committee of the Indian constitution I got two easy question who was elected as a permanent president of the constitution very good amazing how many committee were formed for the constitution अब यहां पर यहां पर यहां पर मैं थोड़ा सा एक external fact आप लोगों बताना चाहूंगा answer आप लोगा 13 है as per your syllabus recording आप पर 13 answer है बट यहां पर एक चीज़ में बताना चाहूंगा जो committee's extra information है इसके लिए जादा bother नहीं होना है अपर समझने के लिए जो आपकी committee's है और यो क्लासिफिकेशन दो तरीके से किया गया था इनका classification दो से किया है एक थी major ठीकर और एक थी minor committee卉स अब बहुत ति राफ्टिंग जिसके बारा है ममलूब ने काफी कुछ पढ़ा है ड्राफ्टिंग कमेटी इसी तरीके से जो मैंने कुछ कमेटी आपको और बताई थी जैसे Central Provincial Committee Central Constitutional Committee तो इस तरीके कि कई कमेटी साथ या आज कमेटी में आ दिती हैं बट माइनर कमेटी पर बहुत exhaustive लिस्ट थी, सिर्फ 13 कमेटी नहीं थी, बट as per your syllabus and your information, कहीं न कहीं जो कमेटी जो मेजर बड़ी-बड़ी कमेटी थी, आपके syllabus के according वो 13 थी, लेकिन अगर आप जब internal desk में और आगे इसके बारें पढ़ाया करेंगे, तब आपको पता चलेगा, कमेटी मातर 13 नहीं थी, उनका classification major और minor में किया गया था, उसके according काफी कमेटी इसमें थी, जिसको में major में साथ या आठ आती थी, उसके साथ माइडर में कई कमेटी यहां थी, अभी इत्मा जाने की जुरू होती है, मैं बस एक fact के रूप में आप लोग को बता रहा हूँ, ठीक है? Next, कहा तक हो गया था हम लोग का? How many committees? ठीक है, next question, पढ़िये इसको, Apart from the BR Ambit, how many members? Six, six, बहुत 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 बताने की जुरू है, इसमें आंसर बता ही क्या है? None of the above, because total member केते थे, साथ थे, एक डॉक्टर राइज देंटर, वो, वीम्राव बेटकर साथ, उनके अलावा केते हैं, बचे, छे, बचे, ठीक है? बहुत इसी सा कोशन था, बहुत बेसी सा कोशन था, next, Constitution of India was adopted on? बेसिक सा कोशन है, अभी कोशन थोड़े से एक दो, मैंने अपने पास एक ट्रिकी बनाया देखते हैं, इसको, next question, अब बताईए, बताईए, यह answer दीजे, बहुत इंपोर्टन था, इस question में एक answer होगा, या एक से दाधा answer हो सकते हैं, बताईए, मैं बताःए, देखे, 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 अभी कोंस्टिटूइंट असेंबली की खास बात यही यही थी, कि उसमें कोई foreigner नहीं था Lord Mountbatten was the last wife of India देखिए मातमा गांधी और एक fact बोला जाता है कि इंडिया की दो prominent personality एक तरस मातमा गांधी और दूसरी तरस यह तो prominent नहीं बोलेंगे मुहमद अली जिना यह दो personality जो बहुत जादा limelight में थी बद दोनों ही constituent assembly के member नहीं थे इसी के आधार पर यह question मनाया गया है but by default Lord Mountbatten was also not the member of constituent assembly तो इसका answer A and B दोनों होगा ठीक है फ्लार लिसमें by default answer A लिखा हुआ है यह by mistake है next first meeting of मातमा गांधी constituent assembly के member नहीं थे speak loudly and properly I'm not haan बड़ी इसका बहुत basic answer first meeting of 9 seconds एक में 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 आप्शन बताएगे A B C आप बताएगे simple बहुत बेसिक था है सी आंसर नेक्स आंसर टॉप मारेंगे आप लोग रहा है मुझे बेसिक था क्वेशन कुछ बताने के ज़र होती है एक्जाक्ली नेक्स्ट अब बताईये आंसर बताईये जवाल नहरू हो ठीक है अच्छा यह बताईये क्या पेश किया था प्रियंबल पेश किया था उन्हीं ने अब्जेक्टिव रिजलुशन देट डेट क्या है अब्जेक्टिव रिजलुशन पार सुने की सेटींट अफ दिसमबर नैंटी 40 सी राज गुपालाचारी अरे बाई इंडिया जब इंडिया अजाद हो गया थो उसके बाद इंडिया के जो पहले वाइस राइस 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 राय थै बहुत प्रोमिलें परस्नालिटिया पेहले इंडियन वाइसरा जो बने जैसे लॉड बॉंड बेटन थे तो लॉड बॉंड बेटन ने जब 13 जून वाली घुश्ण की कि इंडिया पाकिसान का पार्टीशन हो जाएगा तो अवियस्सी बात है कि सब लोग चले जाएंगे तो पार्टीशन के बाद कुछ समय के ल पहले आखरी पी वही थे, ठीक है, अभी हिस्टिय में सब आएंगे का बता है, पॉज्ञां को ये उस समय की उस समय की सरकम्स्ठांसिस परिपन्ड करता है, डिपन्ड करता है, तो तो अनुझाने ने पहले बना लिया, हम लोग लोग उसका अगले दिन बना ता, को इसके पी अब वो मुहमद अली जिना से पूछा जाएगा कि भाई क्या इशू थे मुहमद अली जिना बहुत ध्यान से भाई या पार्टिशन हो गया में के लिए नेक्स्ट दिमांड ओफ दिमांड और कॉंस्टेटर सेंब्ली फिर्स्टी वेज इन दा एयर आफ अब इसका अंसर दी लुच में और किता ना किता कि कम केम आप्शन को देखने पाद हमारे अ then M.N. Roy M.N. M.N. Roy साथ ने 1934 में सबसे पहले इसके बारे में बात की थी but 1935 में INC ने इसको officially announced किया था then correct answer will be 1935 clear? yes next question अब बताईये initially how many members were in the constituent assembly basic question basic question next evolution of untouchability lies in which article क्या नाम है आपका good very good अच्छा कर रहा है मैं बहुत ही अच्छा कर रहा है next amongst all 389 members how many members were representative from British Indian state 292 292 next question ये classification आप लोगको पता है ना 292 और वाला 4 chief commissioner provinces ने से exactly yes exactly yes very good next question बहुत basic सा होगा इसी पे हुई होगा how many members were from the chief commissioner provinces this food too simple too simple too simple too simple too simple next B B B B very good next who was the first who was the viceroy of India when India became free Lord Mountbatten जब इंडिया free हुआ तो उसे में आजादी की घोशना की ही किसने थी Lord Mountbatten या ठीक है लॉड मांट्बेटन तो इंट्लेक्ट्ट्टल परसन मतला की इस आमेजिंग आया अगर बोला जाता था वो परसन ना होता तो शायद और भी बावाला चल रहा होता चुकि उडिए इतने अच्छे तरीके से इंडिया पार्टिस्टान का जो पार्टिशन था 3 of June 1947 में इसा प्रोसेस हुआ मैं लग तु इंटेलेक्टिल प्रोसें बैराल इंट दो पॉइंट लॉर्ड मॉन्बेटन इस दर करेक्ट आंसर नेक्स आफ्टर पार्टीशन आप पाकिस्टान दा मेंबर आफ कॉंस्टिटोंट असेंबली डिक्रीज़ फ्रॉम 389.2 यह फैक्ट है शायद आप लोग ने अब यहीं पे एक रख्स है ज्यान से थोड़ा कॉश्चन क्या है? पढ़ने के पुशिश करिए आफ्टर दा पार्टीशन आफ पाकिस्टान दा मेंबर आफ कॉंस्टिटोंट असेंबली डिक्रीज़ फ्रॉम 389.2 वो जो 292 था वो इंडियन स्टेट से था उस समय इंडियन स्टेट में पाकिस्टान का रीजन भी आता था ठीक है? तो हम लोग एकदम क्रॉस फैक्ट जो होते हैं उसको बहुत ध्यान में रखना है 292 जो इंडियन से बिटिश इंडियन स्टेट से वहां से मेंबर आये थे उसमें लेकिन जब इंडिया पाकिस्टान का पार्टीशन हो गया तो इंडियन कॉंस्टिक्टोंट असेंबले में कितने मेंबर बच्चेते हैं? 2.99 2.99 अब देखिए अभी अमने आप लोगों कुछ पढ़ाया है अब बताइए इस कोशन का अंसर देजिए चलिए बताएए अंसर इसका 7 7 इफ 7 देन वाइ इफ 6 देन वाइ देखिए एक काम करते हैं कितने लोग हैं जो 6 के साथ जाना चाहेंगे औप्शन B लेखिए बहुत फैक्ट है हुआ क्या था यहां पर बस एक फैक्ट जो है जो में क्रक्स है कोशन का वो यह है कि राइट टू प्रॉपर्टी जो आर्टिकल 31 में था वो फंडमेंडल राइट था और उसको इंक्लूड करके हमारे पास कितने फंडमेंडल राइट थे साथ ठीक है ना और राइट टू प्रॉपर्टी हमारा हटाया कब गया है 9788 44th Constitutional Amendment Act 1978 पूस्ट जा राए 1976 इट मेंज गरेक्ट आण्थर बी 7 थेंगे इदे र North गी कुर्टन यह तीनों थे पंडित मैं रूप ड्राफ्टिंग कमेटी के सातों मेंबर के नाम आप लोगों को याद होना ज़रूरी है इडिस मेंडेटरी प्रकॉस आप अगर वो सातों नाम याद रख लेंगे न तो बहुत से चीज़े अपने आप क्लियर हो जाएंगे ठीक है बहुत से कुशन आपके ऐसे क्लियर हो जाएंगे तो एकदम उसमें एकदम इसकिप नहीं कर सकते हैं पंडित नहरू वाग नौट दा मेंबर आफ ड्राफ्टिंग कमेटी अच्छा पंडित नहरू किस किस कमेटी को हेड कर रहे थे ये भी मैंने बताया आप लोग को दो कमेटी वोबी हेट कर रहे थे कहन सी ये वाग बॉट वरी गुट बहुत से चला बहुत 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 अबैजिए टू फंटैबलस बढ़ीट ने राइट राइट वीडम चंट राइट अंडर 14 to तो इसमें क्या है इसमें है इसमें एक्वालिटी 19 to 22 कौन सा हां एक्वाइट एक्वाइटेशन 23 अन 24 29 थर्टी 29 थर्टी एक्वाइट करके एक्वाइट करके कुशन कहता कल्चर वाले कौन बोल वा था वो बता है कुशन क्या है हां हां कोश्चन पुछिए क्लियर है चलिए इसका अंसार है नेस्ट अब बताइए क्या होता है जो प्लेशर वाला हार्मोन होता है आपको जब कुछ पता होता ना तो फॉरल रिलीज होता है तो तुरंद बोला थर्टीटू वोट इस कोश्चन एक्जाक्लियर रीड आप यकीन मानिये अगर मैं सिर्फ क्लास लिने बैठ जाओ तो इन जार टॉपिक के उपर क्लास ले लूँगा पूरे एक घंटे क्लास चलेगी तब भी आपके टॉपिक कंप्लीट नहीं होगा अगर इन डेफ्ट अनालिस करें इतनी पावर्फुल यह कोश्चन है अगर आप जानना चाहें तो कुश्चन का अंसर देने की कुशिश करिए क्लियर कि इस कॉंस्टिटूशनल राइट अब यहां पर मैं थोड़ा सा क्यों बोल रहा हूं चुकि इसके भी दूआंसर है इसके भी दूआंसर है कैसे थोड़ा सा अगर मैं चाहता हूं कि आप लोग मेरे साथ यह सब मैं इस कोश्चन को आपसे पूछने का आप जो लोग बोले है यहां मैं बताना इस कोश्चन की वज़े से मैं आपको कुछ चीज़े बताना चाहता हूं वह बस आप देख लिए ठीक है जो मेरा बताने कहसे था फंडामेंडल राइट भी करेक्ट आंसर है किसी को फंडामेंडल राइट बोलेंगे कभी किसी को हम लोग लीगल राइट बोलेंगे कभी किस चीज़ को कब बोला जाता है जैसे एक जो हमको नेचरव की तरश से मिले हैं से oxygen है यह हमको नेचर में free of cost मिली हुई है no one can stop us तो ऐसे राइट जो हमको नेचर की तरफ से मिले हैं उनको हम लोग नेचरल राइट बोलते हैं ठीक है इसी तरीके से आपको fundamental राइट के बारे में मैंने आप लोग को बताया था ऐसे राइट जो जस्टिस येबल है अगर आपको इनसे छीना जाएगा देन यू आर केपेबल टू क्लेव अगें देन इन अपकोट में इसके अगेंस जा सकते हैं अगर कोई छीनेगा इनको बोलते हैं इसी तरीके से कुछ राइट ऐसे होते हैं कि अगर सरकार कुछ उपर नीचे तो कर सकती लेकिन आप as a right लेकि उसको आप court में नहीं जा सकते हैं directly way में court में नहीं जा सकते हैं but court accept करें या ना करें ये court के ओपर depend होता है जैसे fundamental right का अगर आपका हनन हुआ तो अगर आप court गये तो court is compelled to accept your petition but in case of legal right it is not compelled on the court कि वो आपकी petition को accept करे या ना करे तो legal right वो right होते हैं कि आप इनके लिए court तो जा सकते हैं but court उसको accept करें या ना करें या उसको उपर dependent है but fundamental right चुकि आपको fundamentally मिले constitutional से backing है तो आप उनको जाएंगे तो court is compelled to accept your petition ठीक है तो ये दो difference होता है fundamental right में और legal right में fundamental right और legal right दोनों पाए कहा जाते है fundamental right तो हमारे constitution में ही पाए जाता है ये बात पता ही है है ना legal कुछ legal right भी होते हैं जो हमारे constitution में ही पाए जाते हैं जैसे एक example आप लोगों को याद होगा मैंने बताया था जो article 30 जाता है जाता है थ्री हंडरेड ए में और आर्टिकल 31 क्या था फंडामेंटा राइड था आर्टिकल 300 फंडामेंटर राइड पाए हमारा legal right बना दिया गया है बात क्लियर है ना legal right भी आपके constitution में है fundamental right भी आपके constitution में है तो अगर कोई चीज अब इसका answer क्या है fundamental right तो तो हम उसको भी constitutional right बोल सकते हैं इसी तरी किस अगर कोई right आपका legal right है तो भी हम लोग उसको constitutional right बोल सकते हैं ठीक है बट अगर in a one go देखेंगे तो जो fundamental right जिसने इसका answer दिया है वो भी सही है और constitutional right दिया है तो वो भी सही है लेकिन इसका question इस तरी किस आएगा ने यह तो मैंन नहीं होगा बात के लिए है सब कोई है everyone ठीक है move on to next question next question public employment discussed in which article article कि एपी कौंसा सीज़ी बीचिक विल भी तर्करटा वेसिक कोशन है बहुत इसी सा कोशन है नेस्ट आर्टल रिलेटेड विथ रिस्पेक्ट तो अर्स्ट और अन डिटिंशन अब बताईए चलिए एक कोशन का जवाब दिए चलिए वो बताईगा आर्टिकल ट्वेंटी और आर्टिकल ट्वेंटी टू इग्जैक्ली है क्या इसका सब्जेक्ट में लिखा क्या तो इसमें लिखा क्या आर्टिकल 22 में क्या है बताई यह अब आपाई क्या होगा अधिकल 22 हो जाएगा सीज का अंसर हो जाएगा यह ए यह आ रहा है तो यह इसका करें बाइड एटीफॉल्ट हो गया होगा it is a correct answer by default होता है PPT का matter है ठीक है next question बहुत easy सा है next मार्शाल ला बिसकर 34 बहुत basic सा article 34 कोई question जोजी इसमें किसी को आगे बढ़ते हैं next basically 365 20 बहुत बेसिंद जोजी बता है इसमेकर बचचरा बॉचीए इस普通 अब ऒता है इसजीए इसथे हैं इसी आखो अबभा शकूशन और सेखो इसखो गेंगें गेंगें यह गो बैक टूबएसिक बताया था मैंने फंडमेंटल राइट इस नॉट एपसिलूट मतलब कि उसमें चेंज किये जाते इती मेंज इस वालिफाइड ओप्शन नमर ए करेक्ट इस जस्टिशिएबल If someone आपके fundamental law को ले रहा है तो आप उसको against में कोर्ट में जा सकते हैं It is justiciable It is available for Indian citizen as well as for the foreigner मतलब क्या था दोनों को available है But कुछ cases ऐसे हैं जहां पर ये सिर्फ और सिर्फ किसको available है Indians को available है उनके article भी मैंने आपको बताया थे आपको याद होगा 15, 16, 19, 29 and 30 ये कुछ particular article है जो सिर्फ और सिर्फ Indians को available है बाकी सारे fundamental right आपके foreigner को भी available है So, yes sir It means for this question All of the above, is that correct answer? No, it says foreigners को fundamental right fundamental right क्या है कि क्या बोलागा था fundamental right की basic definition क्या है कि for a overall development of any individual fundamental right is necessary ठीक है? Overall development of any individual की बात हुई है Any citizen of India की बात नहीं हुई है अब आप सोचिए, खुद सोचिए कि अगर यहाँ पर कोई person यहाँ पर पढ़ने के लिए आ रहा है किछी दूसरी देश से तो क्या हम उसको fundamental right नहीं देंगे? उसको right to privacy को हम नहीं देंगे? क्या उसकी privacy को हम हरन कर लेंगे? उसको right to equality नहीं देंगे? Obviously उसको हम पढ़ने सब कुछ तो fundamental right individual के लिए है not specifically only for the citizen of India Got it my point? Move on to next topic Next question यह बताईए Be consciously Please read the question Be consciously Then you have to give your answer Will it related to judiciary Is specifically यह वर्ड पढ़िये Is specifically है अब आप पढ़िये तो सबसे पहले तो Prohibition Q-warant to Mandamus and none of the above Prohibition देखें आप लोगों को बैने जब रिट्स पाक कितने तना की रिट्स होती है 5 तरीकेस Q-warant to Mandamus Heavious Corpus Prohibition Certuary इसमें जो Prohibition और Certuary है वो specifically Judiciary से रेलेड़ेड है मतलब Higher Judiciary अपनी Lower Judiciary जिको Directions देती है तो यहां पर कौन-कौन सी ऐसी चीज है Prohibition हाँ है उसके लावा Certuary के बारे में कही बात हुई है नहीं हुई है Then Prohibition will be the Correct answer Clear? Next question Yes Next Current status of Article 31 No It is इसे कि जियाद रखे भी आफ़े इस बारे में प्रकौन वादे आफा हाँ यह वा कि तोड़ादा क्राम होके मां सदेंगे क्या है वो नैश्रूल राइट हो गया है प्रिकेश्ट नो फंडमेंटर राइट था अब नहीं है नन अब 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 हो नहीं यह अब लीगर राइट हो गया है सिंपल बेशिक सा कोश्टन है नेस्ट हाँ आर्टिकल 25-28 is related with religion, basic concept religion खिक है? religious sorry हाँ सुरी कम एगें बताया है तो है अब इंडिया में जो अच्छे चीज और भी आप यह जो आपको मैंने बताया था 15 16 19 29 और 30 यह ऐसे फंडमेंटर राइट जो सिफ इंडियन को अविलेबल है ठीक है इसके अलावा राइट वोट जो है राइट वोट है वह भी सिफ इंडियन को ही अविलेबल है ठीक है अगर राइट वोट फॉरिनर को भी दे दिया जाएगा तो बाहर से जो जिन पार्टी की जिनकी जादा पहुँच होगी अब जैसे इटली से कॉंग्रेस की होगी इटली से वो बुला लेंगे कैंगे आओ यहां पर वोट डाल सब लोग मिलके मैटके तो कॉंग्रेस जीज जाएगी ना तो इस नॉट आ मैटर बहुत बेसी सी ची से राइड टू बिकम उप्रेसिडेंट यह इंडियन सिटिजन के लिए राइट और प्राइम मिनिस्टर वो भी किसके लिए है तो अगर इनडिया हम यहां पर जब आएंगे यहां के सिटीजन आप बन जाएंगे तभी इन सब चीजों के फाद़ आप उठापाएंगे अन राइट लाइफ और स्वान लीबर्टी इंद कुछ अंडर आटेकल राइट लाइफ अब इस ने तों अच्छ मुपट नहीं होना चीज अपने से लॉयल रहना बहुत जादा इंपोर्टंट है honesty is the best policy okay be loyal with yourself article 21 both basic the question next hmm two amazing question article 51 is related with dpsp sure it's a trap it's a trap it's a basic trap article 51 yes i know that article i think it's a pin copy is only or it's me or a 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